नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विजय कुमार और आप देख रहे हैं Comics Pitara चैनल को। दोस्तों, हम लोग कॉमिक्स पढ़ रहे थे Kaise ladoon kaise bhidoo, जो कि जंगल के जल्लाद Kobi और bhediya की comics है। इसका पहला पार्ट मैंने अपने चैनल पे अपलोड कर दिया है। पहले पार्ट में मैंने इस comics को 20 पेज तक कवर कर दिया था। अब इस पार्ट में इसकी आगे कहानी को शुरू करते हैं। चोट लगती है ना, आ, चीख निकलती है ना, उफ, शरीर फटता है ना, और खून भी निकलता है। मत मारो। बेजुबान प्राणी तो ये भी नहीं कह सकता कि मत मारो। इस हिंसकता का कारण भेड़िया को जल्दी समझ में आ गया। चेतावनी के बावजूद नियमों की धज्जियां उड़ते देख भेड़िया आपे में नहीं रहा था। ओह, सुरक्षा चिन्ह को उखाड़ फेंका। नियमों की अवहेलना मुझे बर्दाश्त नहीं। तुम्हें कहा था, फिर खेल बंद क्यों नहीं किया? तुम्हारा खेल देखने के लिए लोग निरीह पशुओं को मार रहे हैं। हम पगलाए सांडों की खौफनाक टक्करों से खिलाड़ियों की जान पर बन रही है। ये सभी जानें कीमती है। भेड़िया ने बुलो को लकड़ी के खंभों से जकड़ दिया। तीसरी बार माफ नहीं करूंगा, उसकी जरूरत नहीं पड़ेगी। इस निशान को हमेशा याद रखना, उसकी जरूरत नहीं पड़ेगी। इस खेल की वजह से हुई कमाई के कारण हमारा कबीला अन्य कबीलों से समृद्धशाली है। हम शहरी वस्तुओं का इस्तेमाल कर पाते हैं, मगर अब ये खेल बंद करना होगा, उसकी जरूरत नहीं पड़ेगी। पेड्रो, दोनों खिलाड़ी बेहोश एवं घायल हैं, इन्हें इलाज के लिए तहखाने में ले जाओ। उसके अलावा खेलों की कमाई के रूप में प्राप्त हुई खालों, सींगों, दांतों को साफ करवाकर शहर भेजने की व्यवस्था करो। समझ गए ना? हाँ। मगर तुम कहाँ जा रहे हो? सिंगारू के पास। हाँ? उफ, सिंगारू के पास एक और खतरनाक खेल के लिए? फूजो एम जेन के लिए ये खबर विस्फोटक थी। ये तुम क्या कह रहे हो लाची? वो तो ऋषि कदर, ऋषि कंदर है, पिछले दो वर्षों से भगवान की तपस्या में लीन है। ऋषि कंदर? Kobi ने उनके साथ ठीक बर्ताव नहीं किया। क्या Kobi को ऋषि कंदर का साप लग गया होगा? ऋषि कंदर की वाणी में जबरदस्त शक्ति है। एक बार वन में एक नरभक्षी रक्त पिपासु वृक्ष की भुजाओं ने ऋषि के सम्मुख ही एक नन्हे बच्चों को अपने भुजाओं में जकड़ लिया था। तब क्रोधित होकर ऋषि कंदर ने अपने सांप की शक्ति से उस वृक्ष को जलाकर भस्म कर दिया था। मैं उस घटना का प्रत्यक्षदर्शी गवाह हूं। अगर वो सांप लग गया तो गजब हो जाएगा बाबा। Kobi की शक्तियां जंगल में सिर उठाने वाली शैतानी शक्तियों का मुंहतोड़ जवाब साबित होती है। अगर Kobi उन शक्तियों को ही भूल गया भूल गया तो ना तो वो अपनी रक्षा कर पाएगा और ना जंगल की। फिर एक दिन जब Kobi और भेड़िया फिर से एक शरीर होंगे तो भेड़िया के पास भी वो शक्तियां नहीं होंगी।
चलिए बाबा, हम ऋषि कंदर से अनुनय विनय करेंगे, वे अवश्य ही पसीजेंगे। ऋषि मुनि स्वभाव से हठी एवं कठोर होते हैं, इनके पास तप की शक्ति होती है। ये प्रसन्न हो जाएँ तो निछावर हो जाते हैं, क्रोधित हो जाएँ तो विध्वंस मचा सकते हैं। तब तक मैं यहीं पर रुक सकता हूँ, तब तक मैं यहीं पर रुकता हूँ। Kobi उपद्रवी है, पशु बुद्धि है, उसकी अमेय ताकत ने उसे और भी उदंड बना दिया है। कोई मामूली सी बात भी उसे क्रोधित कर सकती है। मुझे इस बात का भय है बाबा कि इस बार अगर उसका क्रोध भड़का तो कहीं उसे भारी ना पड़े। जंगल अब सब पर भारी पड़ने वाला था। पागल हाथी ने मेरा बच्चा उठा लिया, वो उसे मार डालेगा। चचाओ! जंगल की सुरक्षा का दायित्व जिसके कंधों पर हो, जब वो दिखाई पड़े तो ऐसी माओ की जान में जान आती है। भेड़िया भेड़िया दे, भेड़िया देवता मदद। मेरा बच्चा, तेरा बच्चा तो कहाँ है तेरा बच्चा? वो रहा। अगर तुम उसे नहीं बचाओगे तो फिर कौन बचाएगा? वो हाथी तो पागल हो गया है, उस पागल हाथी से तेरा बच्चा मैं कैसे बचाऊँगा? अरे बाप रे, ये तो इसी ओर आ रहा है, इसने हमें देख लिया तो कुचल ही डालेगा अपने पैरों तले। भेड़िया बंदर की तरह उछला और पेड़ पर चढ़ गया। तू भी भाग, पेड़ पर चढ़ जा बेवकूफ औरत। नाम का भेड़िया, काम का गीदड़। हाथी बच्चे को पटक कर उसे रोता हुआ चला गया। नहीं, हाथी दिखना बंद हो गया या नहीं? क्या इसी भेड़िया के कंधों पर जंगल की रक्षा की भार है? हाथी की आवाजें अब नहीं आ रही है। मैं नीचे आता हूं। थू भेड़िया, थू है तुझ पर। तेरा गुस्सा जायज है, मैं तेरे बच्चे को नहीं बचा पाया। तुम भेड़िया नहीं हो सकते। भेड़िया तो अपनी जान पर खेलकर भी बच्चे को पागल हाथी की सूंड से बचाकर ले आता। आज से मर गया भेड़िया। कोई देवता की तरह उसे पूजेगा, कोई देवता की तरह नहीं पूजेगा उसे। भेड़िया को क्या हो गया? आज वो डरे हुए पिल्ले के जैसा व्यवहार क्यों कर रहा था? मुझे तो ये सब भी उस हाथी की तरह ही पागल लग रही हैं। भला जो काम मेरे बस का नहीं है उसे मैं कैसे और जबरदस्ती क्यों करता? क्या मुझे अपनी जान नहीं बचानी चाहिए थी? अबे छोड़, तू चल ना, चल यहां से, चल चल। क्या भेड़िया कौम खतरे में थी? Kobi भेड़िया के शरीर से जुदा हुआ उसका पसी रूप, जो ऋषि कंदर के सांप का शिकार हो गया था। पर आज के युग में सांप की बातों पर यकीन करना चाहिए?
कोबी ने हिरन को दबोचने के लिए उछाल भरी। मेरा भोजन, मेरा प्यारा भोजन। <laughs> मगर ये कोशिश अकेले कोबी ने नहीं की थी, शेर भी उस हिरन की घात में था। कोबी भेड़िया था तो क्या हुआ, शेर से किसी भी सूरत में कम नहीं था। अबे ओ शेर की दुम, छोड़ दे इसे, ये मेरा शिकार है। कोई कोई भी छोड़ने को तैयार न था। फैसले के लिए जंग बहुत जरूरी हो गई थी। जंग की शुरुआत शेर ने की थी। अबे तू तो मुझे तू तो मुझे ही आंख दिखा रहा है। जैन एवं फूजो उसी समय वहां आ पहुंचे। उफ, कोबी और शेर उस हिरन के स्वामित्व को लेकर एक दूसरे से भिड़ गए हैं। अब हमें पता चल जाएगा कि ऋषि कंदर का सांप उसे लगा है या नहीं। कोबी के शरीर में ताकत थी, इसलिए अपने बचाव में उसने शेर की गर्दन को कसकर पकड़कर उसका जबड़ा तो अपने शरीर से दूर कर रखा था। मगर शेर मुझे घायल करना चाहता है, मगर इससे बचने के लिए अब मैं क्या करूं? ऐसे अवसरों पर मैं अपनी कौन सी शक्ति का प्रयोग करता हूं? कोबी अभी अपनी शक्तियों के बारे में सोच रहा था और शेर अपनी ताकत का प्रयोग कर उसकी पकड़ से निकल भी गया। हाँ, उफ, मेरी पकड़ से निकल गया। मगर ऐसे में मैं क्या करता हूँ? शायद मैं शेर को मुक्का जड़ता हूँ, मगर मुक्का जड़ने के लिए तो मुझे शिकार के पास जाना होगा। उफ, ये तो ये तो शिकार ही मेरे पास आ गया। कोबी का मुक्का तना ही रह गया और शेर ने फाड़ खाने के इरादे से कोबी पर छलांग भी लगा दी। नहीं नहीं, मैं ऐसी शक्ति का इस्तेमाल नहीं कर सकता जिससे मेरे ही घायल होने का खतरा हो। तो फिर मैं क्या करता हूँ? शायद मैं जंगल में यहाँ वहाँ बिखरी पड़ी ऐसी मजबूत लकड़ियों का इस्तेमाल करता हूँ। वो पेड़ की लकड़ी का प्रयोग कर रहा है। शायद उसके दिमाग में अभी तक यही आया हो। आगे देखते हैं कि आगे कोबी क्या करता है। ये क्या, शेर की मदद करने के लिए उसकी शेरनी भी आ गई है। ओह, शेर की शेरनी भी आ गई। तड़ाक! उफ, लकड़ी टूट गई। मैं ऐसे कमजोर तरीकों के साथ लड़ता हूं क्या? नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। शेरनी की तरफ ध्यान देता हूं तो शेर झपट पड़ता है। शेर पर प्रहार करता हूं तो पीछे से शेरनी आक्रमण कर देती है। इस बार शेरनी के धक्के से कोबी पिट गया। शेर शेरनी दोनों कोबी पर झपट पड़े। इन दोनों की ताकत एवं फुर्ती के आगे मुझे तो अपनी कुछ औकात ही महसूस नहीं हो रही। उफ, कैसे लड़ूं, kaise bhidoo। जेन को कोबी के सिर पर खतरा मंडराता लगा। बाबा, हमें कुछ करना होगा। कोबी ना तो अपने पूंछ का प्रयोग कर रहा है और ना ही वो अपनी भेड़िया फौज को बुला रहा है। पर्वत तक को जड़ से उखाड़ने उखाड़ डालने वाले हाथों को आज उसकी शक्ति का आभास ही नहीं हो पा रहा है।
भेड़िया को वहाँ से गुजरते देख जेन की आँखों में चमक बढ़ गई थी। भेड़िया रुको। खच्चर पर बैठे गन्ना चूसते जा रहे भेड़िया की स्थिति पर फुजो को हैरानी हुई थी। कोबी की जान खतरे में है। वो ऋषि कंदर के सांप के कारण अपनी शक्तियों को भूल गया है। उसे बचाओ। चुसक चुसक। कमाल है, आज जिसे देखो वही बचाने को कह रहा है। बचाना किस, बचाना किससे है? ये तो शेर की आवाज़ है। तुम शेर की आवाज़ सुनकर भयभीत क्यों हो रहे हो? तुमने तुमने कई ऐसे खूंखार जानवरों के गले में पट्टे डालकर उन्हें अपना पालतू बनाया है। मैंने? तुम पागल हो गई हो। शेर की आवाज़ से मेरा खच्चर भी बिदक रहा है। अरे, ये तो भाग पड़ा। बिल्कुल सही किया। जान बचाने का सबसे बढ़िया तरीका यही है। चुसक। रुक जाओ। बाबा भे, भेड़िया वो चला गया। बिना मदद किए चला गया। उसका व्यवहार रहस्यमय था। खच्चर पर बैठा गन्ना चूसता हुआ भेड़िया मुझे कोई अहमक लग रहा था। भेड़िया चला गया। कोबी को शेर परिवार खींचकर ले जा रहा है। उफ। फूजो वक्त की गंभीरता को समझ गया था। ची ची। फूजो ने फूजो ने ही चीलों को यह आक्रमण करने का आदेश दिया था। हमला ज़बरदस्त था। हमलावरों की संख्या ज़बरदस्त थी। क्री क्री। कोबी उस खतरे से बाहर आ गया था। कोबी, जेन, कोबी, तुम ठीक तो हो ना? उफ, जानवरों ने तुम्हें काफ़ी घायल कर दिया है। घायलों तो चीतों ने किया है उन शेरों को। पता नहीं कहाँ से बीच में आ गई, वरना मैं तो उन शेरों को मार ही डालता। घायल तो घायल तो चीलों ने किया है उन शेरों को। पता नहीं कहाँ से बीच में आ गई, वरना मैं तो उन शेरों को मार ही डालता। उन्हें फूजो बाबा ने तुम्हारी मदद को भेजा था। मदद? घबराओ नहीं, मैंने औषधियाँ घाव पर रख दी है। घाव की पीड़ा जल्दी ठीक हो जाएगी। सारी पीड़ा भूलकर कोबी क्षणों में उब बैठा। पीड़ा? किस कमबख्त को पीड़ा हो रही है? कोबी, कहाँ जा रहे हो? उन शैतान शेरों को सबक सिखाने। उन्होंने मुझे समझा क्या है? नहीं, रुक जाओ, अभी तुम उनका सामना कर पाने की स्थिति में नहीं हो कोबी। समझ में नहीं आ रहा है कि ये हो क्या रहा है। इधर कोबी अपनी अपनी शक्तियाँ भूल गया, उधर भेड़िया की हरकतें रहस्यमयी है। हम कोबी के पीछे जाएँ या भेड़िया के पीछे? सरदार फोड़क की हरकतें हिंसक थी। पेड्रो, अब हमें रोकने भेड़िया नहीं आएगा। हाँ, जानता हूँ, सिंगारू ने उसकी हालत खराब कर दी है।
अरे, वो देखो, भेड़िया खुद खेल देखने आया हुआ है। अगली बार भेड़िया सांडों से लड़ेगा। खेल खत, पैसा हजम। पेट्रो, ये दोनों घायल है, इन्हें उठाओ। इस खेल से जुड़ा अपना दूसरा मकसद पूरा करना है। जल्लाद से दिखते दोनों जंगलियों ने उस चबूतरनुमा पत्थर को सकराया। चबूतरे नुमा पत्थर को सरकाया। पेड्रो ने कंधे पर लदे बेहोश लड़ बेहोश लड़ाकों को उस अंधेरे गड्ढे में फेंकने में जरा भी देरी नहीं की थी। भेंट लाओ, भेंट स्वीकार हुई। <laughs> विकराल की जय हो, विकराल की जय हो। फिर तहखाने का द्वार फिर से बंद, फिर से पत्थर से बंद कर दो। इसी के साथ ये कहानी यहीं पे खत्म करते हैं। इसके आगे कहानी पढ़ेंगे इसके पार्ट थ्री में। तो मिलते हैं इसके तीसरे पार्ट में। तब तक के लिए बाय। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और एक अच्छा सा कमेंट भी कर देना और जहां इसकी जरूरत हो वहां पे इसको शेयर जरूर कर देना। Thank you very much video देखने के लिए।